Hello everyone, welcome to All India Students Community. मैं All India Students Community में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के सभी इंपॉर्टेंट current affairs हम हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के अंदर कवर करेंगे और ये current affairs आप लोगों के लिए दो पार्ट्स में होंगे। पहला पार्ट जो होगा वहां पर हम current affairs को डिटेल्स में पढ़ेंगे जीके के साथ कनेक्ट करके, और दूसरे पार्ट में हम वन लाइनर्स current affairs को कवर करेंगे। So there is lot to know and lot to discuss. अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक अवेलेबल करा दिया है, वहां पर क्लिक करके आप इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और दूसरा, अगर आप किसी दूसरे व्हाट्सएप या टेलीग्राम ग्रुप से मुझसे जुड़ना चाहते हैं कि डायरेक्टली आपके पास ये पीडीएफ मिलता रहे, तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। तो चलो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। और आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने सेंसर आधारित वितरण निगरानी प्रणाली शुरू करने की घोषणा की? Which state government has announced to introduce sensor based distribution monitoring system? And the correct answer is Gujarat सरकार। तो गुजरात सरकार ने जो है सेंसर आधारित वितरण निगरानी प्रणाली शुरू करने की घोषणा की है। ये क्या है? कल मैंने आपको जल जीवन मिशन के बारे में बताया था। जल जीवन मिशन के तहत भारत भारत सरकार ने 2025 तक में क्या लक्ष्य रखा है कि हर ग्रामीण क्षेत्र में, हर ग्रामीण क्षेत्र के हर एक परिवार के घर तक जो है साफ पानी का जल पहुंचे। याद है आपको? तो इसी के तहत जल जीवन मिशन योजना के तहत सेंसर आधारित सेवा वितरण निगरानी प्रणाली शुरू की है गुजरात सरकार ने। और इसके तहत जो है नजर रखी जाएगी कि कहीं शुद्ध पानी वेस्ट तो नहीं हो रहा है। ठीक है, कहीं शुद्ध पानी वेस्ट तो नहीं हो रहा है, जो घर तक पानी पहुंच रहा है वो कहीं वेस्ट तो नहीं हो रहा है, जो पेयजल है जिसे हम पी सकते हैं, जो शुद्ध है, कहीं वो वेस्ट तो नहीं हो रहा। उसके लिए गुजरात सरकार ने इस आ, आ, आप बोल सकते हैं सेंसर आधारित वितरण निगरानी प्रणाली की शुरुआत की है। अब गुजरात की बात करें तो गुजरात की राजधानी क्या है? गांधीनगर। यहाँ के सीएम और गवर्नर का नाम आप मुझे कमेंट करके बताओ। गुजरात के सीएम कौन है और गवर्नर कौन है? बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है सरदार सरोवर डैम ये कहां पर है? तो सरदार सरोवर डैम कहां पर है? ये नर्मदा नदी पर है गुजरात में, सरदार सरोवर डैम। अगर हम बात करते हैं Statue of Unity, Statue of Unity दुनिया की सबसे बड़ी मूर्ति, ये कहां पर है? ये गुजरात में ही है। इसका हाइट कितना है आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, और आप कमेंट करेंगे इसके आर्किटेक्ट का नाम, वास्तुकार कौन है, स्टैचू ऑफ यूनिटी के वास्तुकार कौन है। आपने सोमनाथ मंदिर के बारे में सुना होगा, महमूद गजनी ने जिसको सत्रह बार लूटा था, ये कहां पर है? ये गुजरात में है। अभी कांग्रेस ने तीन चार दिन पहले गुजरात के अंदर एक कोविड नाइनटीन ऐप लॉन्च किया था जिसका नाम था ई जनमित्र, ई जनमित्र कोविड नाइनटीन ऐप, ई जनमित्र कोविड नाइनटीन ऐप। ये किसने लॉन्च किया है? कांग्रेस ने। कहां पर? गुजरात में। गुजरात में गुजरात सरकार ने एक ऐप लॉन्च किया था जिसका नाम था G I S based App, GIS based app, जिसके थ्रू हर एक घंटे में आपको अपना जो है लोकेशन, लाइव लोकेशन भेजना होता था। Gujarat solar roof roof top install करने वाला पहला राज्य है, जहां पर आप बोल सकते हैं घर पर सबसे ज्यादा जो रूफ टॉप लगे हुए हैं और सबसे ज्यादा इंस्टॉल करने वाला roof top, solar roof top install करने वाला गुजरात पहला राज्य है। वहीं पर दूसरे राज्य की बात करें तो वो महाराष्ट्र है। गुजरात पहले नंबर पर आता है, महाराष्ट्र दूसरे नंबर पर solar roof roof top install करने में। अगर हम बात करते हैं टेजर गन से, तो गुजरात पुलिस भारत की वो पहली पुलिस है जिसको टेजर गन से लैस किया गया है। टेजर गन क्या है जानते हैं आप? टेजर गन जो है इलेक्ट्रिक शॉक देती है। अगर आपको किसी क्रिमिनल वगैरह को पकड़ना है, अब आप टेजर गन का इस्तेमाल करके ये क्या करेगी, उस आ, उसको क्या करेगी, बेहोश कर सकती है, इलेक्ट्रिक शॉक देगी, जिससे वो क्या हो जाए, निष्क्रिय होके थोड़ी देर के लिए सचेत अचेत हो जाए और उसको हम आराम से पकड़ ले। तो टेजर गन से लैस होने वाली पहली भारतीय पुलिस बनी है गुजरात की पुलिस। अगर हम बात करें सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान, ये कहां पर चलाया गया? ये भी गुजरात के अंदर चलाया गया है। सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान ये कहां पर चलाया गया? गुजरात के अंदर। मनरेगा के तहत इस अभियान का क्या क्या मकसद है? जो नदी नाले बांध है उनको साफ करेंगे, जो मनरेगा के तहत मजदूर आते हैं, ठीक है। तो ये है सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान, जिसकी शुरुआत गुजरात में ही हुई थी। अब जैसे मैं बात करूं राजस्थान में, राजस्थान की, तो राजकोप मोबाइल ऐप ये लॉन्च किया गया था राजस्थान पुलिस द्वारा। महाराष्ट्र द्वारा महाकवच ऐप लॉन्च किया गया है, महाकवच, ठीक है। और पश्चिम बंगाल की बात करते हैं, पश्चिम बंगाल ने अभी हाल ही में एग्जिट ऐप लॉन्च किया था। एग्जिट ऐप किसके लिए? माइग्रेंट्स वर्कर के लिए, जो लोग बंगाल को छोड़कर अपने राज्यों में लौटना चाहते हैं। पश्चिम बंगाल में एक योजना स्टार्ट हुई, ठीक है, समृष्टि योजना, जो पचास हजार एकड़ भूमि है जो बंजर पड़ी है, उसको उस उस पर कुछ ना कुछ करने के लिए, तो समृष्टि योजना भी पश्चिम बंगाल ने लॉन्च की है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है, which country has become the first country in Europe to become corona virus free? Europe में कोरोना वायरस फ्री होने वाला पहला देश कौन सा बन गया? तो हमारा इसका जो करेक्ट आंसर होगा, यूरोप में पहला कोरोना फ्री होने वाला जो देश बना है वो बना है स्लोवेनिया। कौन सा बन गया? स्लोवेनिया। ये सेंट्रल यूरोप का पार्ट है, सेंट्रल यूरोप का हिस्सा है स्लोवेनिया, जिसका अगर बात करें कैपिटल की, तो कैपिटल है यहाँ की लुजूब लजाना, लजुब लजाना, लुजुब लजान, आप लुजुब लजान बोल सकते हैं, लुजुब लजाना बोल सकते हैं। लुजुब लजान जो है यहाँ का कैपिटल है और करेंसी है यहाँ की यूरो। करेंसी क्या है? यूरो जो है यहाँ की करेंसी है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस देश के सर्वोच्च सम्मान खेल रत्न से सम्मानित किया गया? किसे?
Who has been nominated from the country's highest honour Khel Ratna? And the correct answer is Anjum Anjum Moudgil. Anjum Moudgil जो कि इनका संबंध शूटर से है, निशानेबाज है अंजुम मोदगिल। और 2018 के जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे इसमें इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था, सिल्वर पदक, रजत पदक जीता था 2018 के कॉमनवेल्थ गेम्स में। चंडीगढ़ से है, पंजाब के लिए इंडिया में रिप्रेजेंट करती है और इंटरनेशनल लेवल पर ये इंडिया को रिप्रेजेंट करती है अंजुम मोदगिल, जिनको अभी हाल ही में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए नामे नामित किया गया है, नामांकित किया गया है। तो इनका करेक्ट आंसर, इनका नाम होगा अंजुम मोदगिल। ठीक है, अभी कुछ दिन पहले सानिया मिर्जा एशिया का पहला पुरस्कार जीतने वाली महिला खिलाड़ी बनी है। इन्होंने कौन सा पुरस्कार जीता है, क्या आप मुझे कमेंट करके बताएंगे? सानिया मिर्जा ने हाल ही में कौन सा पुरस्कार जीता है? देखते हैं कितने लोगों को याद है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से गोवा में इंडियन कोस्ट गार्ड शिप और दो इंटरसेप्टर जिसका नाम है सी 450 और 451 का जल अवतरण किया है। Defence Minister Rajnath Singh has launched Indian Coast Guard ship and two interceptor boat C 450 and C 451 in Goa through video conferencing. Simple सा क्वेश्चन ये है कि जो हमारे रक्षा मंत्री है राजनाथ सिंह, उन्होंने एक तो इंडियन कोस्ट गार्ड शिप का जो कि है अनावरण किया और दो वहां पर इंटरसेप्टर बोट भी थी जिसका नाम था सी 450 और सी 451। तो आपसे इस इंडियन कोस्ट गार्ड शिप का नाम पूछा गया कि इसका नाम बताओ। तो इस इंडियन कोस्ट गार्ड शिप का नाम है सचेत। क्या नाम है? सचेत। तो Sachet Indian coast guard ship रहा और दो इंटरसेप्टर बोट सी 450 और 451 का गोवा में वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने जलावतरण किया है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? Indian coast guard ship Sachet. अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस देश की अध्यक्षता में असाधारण G twenty virtual trade and investment ministerial बैठक का दूसरा संस्करण आयोजित किया गया? The second edition of the extraordinary G twenty virtual trade and investment ministry meeting was held under the chairmanship of which country? And the correct answer is Saudi Arab. Saudi Arab की निगरानी में हुई। कौन सी? सऊदी अरब के, आप बोल सकते हैं सऊदी अरब की, सऊदी अरब ने इसकी अध्यक्षता की G twenty virtual trade and investment ministerial बैठक की। अगर हम सऊदी अरब की बात करते हैं, सऊदी अरब कैपिटल रियाद है यहाँ का, यहाँ की कैपिटल क्या है? रियाद। अगर मुद्रा की बात करें तो रियाल जो है यहाँ की मुद्रा है। जो आ, इस्लाम धर्म के प्रवर्तक हैं, इस्लाम धर्म के आप फाउंडर बोल सकते हैं मोहम्मद साहब, ठीक है, इनका जन्म जो है सऊदी अरब में ही हुआ था। मोहम्मद साहब का जो जन्म है वो सऊदी अरब में ही हुआ था। मक्का और मदीना दोनों कहाँ पर है? सऊदी अरब में ही है। तो ये चीज़ें कुछ आपको याद रखनी है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है, सरकार द्वारा कोविड नाइन्टीन के लिए आरटीबी पीसीआर टेस्ट करने के लिए खरीदी गई पहली पूरी तरह से पूरी तरह से स्वचालित हाई एंड मशीन का नाम बताएं जिसे दिल्ली में राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र में स्थापित किया गया है। Name the first fully automated high end machine purchased by the government to test RTB PCR for COVID-19 which has been installed at the National Center for Disease Control in Delhi. Simple, भारतीय सरकार ने एक ऐसा मशीन खरीदा है जो 1200 सैंपल टेस्ट कर सकता है एक ही दिन में। कितने? 1200 सैंपल टेस्ट कर सकता है एक ही दिन में। और डॉक्टर जो हमारे हेल्थ मिनिस्टर है डॉक्टर हर्षवर्धन, उन्होंने इस मशीन को एनसीडीसी को सौंप दिया है। किसको? National centre for disease control को इसको सौंप दिया है। और इस मशीन का नाम है कोबास 6800, कोबास 6800 इस मशीन का नाम है। ये कोविड नाइन्टीन सैंपल टेस्ट के अलावा हेपेटाइटिस बी और सी की जांच कर सकती है, एचआईवी एड्स की जांच कर सकती है और बहुत ही कम समय में बिना किसी आ, लोगों के संक्रमित, आप बोल सकते हैं जो लोग टेस्ट करते हैं उनका भी संक्रमण का खतरा रहता है, लेकिन ये मशीन पूरी रोबोटिक्स मशीन है, इससे किसी का संक्रमण फैलने का, आप बोल सकते हैं संक्रमण फैलने का कोई इतना सा भी, कोई छोटा सा भी नामो निशान नहीं रहेगा कि संक्रमण बिल्कुल नहीं फैलेगा। और ये 1200 टेस्ट पर डे करेगी। और इस मशीन का नाम है कोबास 6800 और जिसको डॉक्टर हर्षवर्धन ने सौंप दिया है किसको? एनसीडीसी को। एनसीडीसी के बारे में मैंने आपको हाल ही में पढ़ाया था। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट current affairs डिटेल्स में। जैसे कि आप सभी को पता था कल सैटरडे था, तो सैटरडे संडे हमारे यहाँ पर जो है वीक डेज होते हैं और बहुत सारी कम चीज़ें होती हैं, तो इसलिए मैंने सबसे सिलेक्टेड क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करा दिए। अब समय है एक बार चीज़ों को करंट, जो हमारे वन लाइनर्स current affairs है उनको देखने का और रिवाइज करने का। एक बार अगर आपने अभी तक लाइक का बटन नहीं दबाया है तो उम्मीद है आप लाइक का बटन दबा देंगे और फेसबुक इंस्टाग्राम पर अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो वहां पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। आज का हमारा टारगेट है कम से कम 500 लाइक का। क्या आप मुझे आज 500 लाइक दिला सकते हैं? ये तभी होगा जब आप खुद भी लाइक करेंगे और दो अपने दोस्तों के साथ शेयर करके उन्हें भी बोलेंगे कि वीडियो को लाइक करो। तो थोड़ा सा सपोर्ट करिए, आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। चलो अब बढ़ते हैं वन लाइनर्स current affairs की तरफ और पहला क्वेश्चन आपके सामने है। हाल ही में एससीओ सदस्य देशों के विदेश मंत्रियों की वर्चुअल कॉन्फ्रेंस की जो बैठक हुई उसकी अध्यक्षता किसने की है? तो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की अभी आपको मैंने बताया था विदेश मंत्रियों की बैठक हुई थी, जिसमें हमारे देश के जो विदेश मंत्री है एस जयशंकर साहब ने पार्टिसिपेट किया था। ठीक है, एस जयशंकर साहब जो हैं भारत भारत का प्रतिनिधित्व किया और इसकी जो अध्यक्षता की थी ये किसने की? रूस ने की। आप मुझे कमेंट करके बताएंगे रूस के प्रेसिडेंट का क्या नाम है और यहाँ की स्पेस एजेंसी का क्या नाम है। दो क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, रूस के स्पेस एजेंसी और रूस के राष्ट्रपति जी का क्या नाम है। अगला क्वेश्चन पर आते हैं। हाल ही में कोविड 19 मामलों के परीक्षण के लिए भारत सरकार द्वारा खरीदी गई पहली स्वचालित परीक्षण मशीन का नाम क्या है? कोबास 6800। मनीग्राम पेमेंट सिस्टम ने डायरेक्ट टू बैंक खाता क्रेडिट ऑप्शन देने के लिए किसके साथ समझौता किया? तो मनीग्राम पेमेंट सिस्टम ने डायरेक्ट टू बैंक खाता क्रेडिट ऑप्शन देने के लिए समझौता किया है फेडरल बैंक के साथ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस कब मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस मनाया गया 15 मई को। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, हाल ही में WIPO world intellectual property organisation के अगले महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? डेरेंग लांग को। डेरेंग तांग, डेरेंग तांग को जो है नियुक्त किया गया है वीपो का महानिदेशक, director general. Question number six, गृह मंत्रालय द्वारा सीएपीएफ की कैंटीन में कब से केवल स्वदेशी उत्पाद बेचने की घोषणा हुई? 1 जून 2020 से। क्वेश्चन नंबर सेवंथ, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने भारत की पहली hot air sealing machine launch की है? तो गुजरात के मुख्यमंत्री ने लॉन्च की है पहली हॉट एयर सीलिंग मशीन। अब आगे बढ़ने से पहले एक बार समय है चीज़ों को रिवाइज करने का, क्योंकि रिवीजन अगर हम करेंगे तभी हम चीज़ों को याद रख पाएंगे। आप जहां भी बैठे हैं भारत के किसी भी कोने में, आपको क्वेश्चन सुनकर जवाब देना है। बस ये सोचेगा कि मैं आपके सामने बैठा हूं और आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं और आप बोलकर जवाब देंगे, इससे आपको चीज़ें हमेशा के लिए याद हो जाएंगी। पहला क्वेश्चन, एससीओ देशों की जो अभी बैठक हुई उसकी अध्यक्षता किसने की? बोलिएगा। एससीओ सदस्य देशों की जो बैठक हुई उसकी अध्यक्षता किसने की? रूस ने। भारत के विदेश मंत्री का क्या नाम है? Very good. Question number two, Covid 19 मामलों के परीक्षण के लिए भारत सरकार द्वारा खरीदी गई पहली स्वचालित परीक्षण मशीन का नाम क्या है? कोबास अड़सठ सौ। Next question, MoneyGram payment system ने डायरेक्ट टू बैंक खाता क्रेडिट ऑप्शन देने के लिए किसके साथ समझौता किया? फेडरल बैंक के साथ। अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस कब मनाया गया? 15 मई। World WIPO world intellectual property organisation के महानिदेशक कौन बन गए हैं? Daren Tang. Question number six, बोलते रहिए, गृह मंत्रालय द्वारा जो सीएपीएफ की कैंटीन है वहां पर केवल स्वदेशी उत्पाद बेचने की घोषणा की है, कब तक? कब से? 1 जून 2020 से। क्वेश्चन नंबर सेवन, पहली हॉट एयर सीलिंग मशीन किस राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा लॉन्च की गई?
गुजरात के मुख्यमंत्री द्वारा। अब बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में एनआरएआई ने किस 2000, किसे 2020 के लिए राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए नामित किया है? अंजुम मोदगिल को। अभी मैंने बताया अंजुम मोदगिल का संबंध किस खेल से है, क्या आप मुझे बताएंगे? कमेंट करके बताओ। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूरोप में कोरोना वायरस फ्री होने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? स्लोवेनिया। क्वेश्चन नंबर टेंथ, मातृ स्मृति योजना किस राज्य ने शुरू की? पश्चिम बंगाल ने। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ, किसे vice admiral G M Hiranandani memorial rolling trophy से सम्मानित किया गया? Akshay Kumar. Lieutenant colonel southern naval command के लेफ्टिनेंट कर्नल है Akshay Kumar. World economic situation and prospects report किसके द्वारा जारी की गई? संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी की गई world economic situation and prospects report. Question number thirteen, किस संगठन के प्रमुख रोबर्टो अजवेदो ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के जो प्रमुख हैं रोबर्टो अजवेदो ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। अब दोस्तों एक बार फटाक से कर लेते हैं रिवाइज, आप बोल कर देंगे जवाब। तो बताइएगा, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए इस साल किसे नामित किया गया? बहुत बढ़िया। कोरोना वायरस फ्री होने वाला देश का पहला देश स्लोवेनिया। किस राज्य सरकार ने मातृ स्मृति योजना शुरू की? पश्चिम बंगाल ने। Question number eleven, vice admiral G M Hiranandani memorial rolling trophy से किसको सम्मानित किया गया? अक्षय कुमार को। World economic situation and prospects report किसके द्वारा जारी की गई? संयुक्त राष्ट्र द्वारा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किसे संगठन, किस संगठन के प्रमुख रोबर्टो अजवेदो ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के प्रमुख ने। अब एक बार चीजों को इंग्लिश में जल्दी से फटाक से रिवाइज कर लेते हैं। And the first question is, which organisation head Roberto Azevedo has resigned from his post? World Trade Organization. इसका स्थापना कब हुआ था, क्या आप मुझे कमेंट करके बताएंगे? Question number two, World economic situation and prospectus report has been released by United Nations. Question number third, who has been awarded with Vice Admiral G M Hiranandani Memorial Rolling Trophy? Akshay Kumar. Question number fourth, which state government has started the Matru Smriti scheme? Bengal. Question number six, International Family Day is observed on 15th of May. Next question, NRAI has nominated whom for Rajiv Gandhi Khel Ratna for 2020? Anjum Moudgil. Question number 8, which state CM launched India's first hot air seal, uh, sealing machine? Gujarat. Question number 9, from when the Home Ministry announced to sell only indigenous products in the canteen of CAPF?
1 June 2020. Question number 10th, who has been appointed as the next Director General of WIPO? Daren Tang. Question number 11th, whom did MoneyGram payment system tied up with to offer direct to bank account credit option? Federal Bank. Question number 12th, what is the name of first automated testing machine purchased by Indian government for testing COVID-19 cases? Cobas 6800. Question number 13th, who held the virtual conference meeting of foreign minister of SCO member countries? Russia. And SCO is Shanghai Cooperation Organization. तो दोस्तों ये थे आज के हमारे सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज एक बार लाइक करें। अब आप लोगों के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे, और क्वेश्चन ऑफ द डे क्या है? Which sultan received a robe of honour from the caliph? किस सुल्तान को खलीफा द्वारा सम्मानित किया गया था? वो कौन सा दिल्ली सुल्तान था जिसको खलीफा द्वारा सम्मानित या फिर खलीफा की उपाधि दी गई? अलाउद्दीन खिलजी, इल्तुतमिश, बलबन या Qutubuddin Aibak? Which sultan received a robe of honour from the caliph? किस दिल्ली सुल्तनत के सुल्तान को सम्मान में कैलिफ के नाम से खलीफा के उपाधि से सम्मानित किया गया? ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। तो ये था आप लोगों के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। मिलेंगे शाम को 8 बजे मॉक टेस्ट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, take care, love you all, bye bye.